नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज ख़बर कार्यक्रम। देश एक तरफ नफरत से बुरी तरह से झुलस रहा है। हमारे सामने तस्वीरें आ रही हैं जहां पर देश का भविष्य हथियारों से लैस होकर कहीं पर तलवार, कहीं पे बंदूक, कहीं पे चाकू और कहीं पर अश्लील नारे, इन सब का मिक्सचर लेकर सड़कों पर उतरा हुआ है। वहीं देश में अडानी जी की पौबारा है। क्या कनेक्शन है कि एक तरफ देश का भविष्य नफरत को थामे हुए है, वहीं मोदी जी के बहुत करीब माने जाने वाले अडानी जी लगातार नए नए रिकॉर्ड बना रहे हैं। अब देखिए ना, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से उन्होंने नवी मुंबई हवाई अड्डे के लिए लोन लिया था, कर्जा लिया था, जो कि अब ये जो मुंबई एयरपोर्ट है वह अडानी एयरपोर्ट के नाम से जाना जाता है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से देश के सबसे ताकतवर उद्योग समूह अडानी समूह ने कर्जा लिया बारह हजार दो सौ सत्तर करोड़ रुपए का। इधर हवाई अड्डा उनका हुआ और उधर सरकार ने उनका कर्जा माफ कर दिया। यह जो लघु कथा है यह अपने आप में इस समय जो क्रोनी कैपिटलिज्म चल रहा है, जिसका नफरत से बहुत गहरा ताल्लुक है, उसे बहुत संक्षेप में आपके सामने रखती है। यानी सामने सामने दिखाई देता है कि सरकार से कर्ज लेकर सरकार की ही संपत्ति खरीदिए और फिर वही सरकार आपके कर्जे को माफ कर देगी। इस तरफ देश जो चल निकला है, देश का विकास जो चल निकला है, वह हमें और आपको और देश के भविष्य को चिंता में डालने वाला काफी है। एक बात बहुत साफ हो गई है कि इस भारत का, नए भारत का नया नॉर्मल नफरत है और नफरत को जो पॉलिटिकल पैट्रोनेज, जो राजनीतिक वरदहस्त है, वह पूरी तरह से बेशर्म होकर खुलकर है। अब देखिए, दिल्ली पुलिस को ही ले लीजिए, देश की राजधानी, देश की राजधानी की दिल्ली पुलिस जो रिपोर्ट करती है गृह मंत्री Amit Shah को, उसे धमकाने का साहस किसने किया? Vishva Hindu Parishad ने किया। और यह मामला सारा का सारा है जहांगीरपुरी में की गई हिंसा, हिंसा का जो नंगा नाच, जो तांडव हमने देखा, जिसके वीडियोस हमारे आपके सामने हैं, जो आपको स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहे हैं, जिसमें बड़े पैमाने पर उन्मादी भीड़, जिसमें बड़ी संख्या में बच्चे हैं, वे सब हथियारों से लैस होकर मुसलमानों के खिलाफ युद्ध छेड़ने की बात कर रहे थे। यह सब कुछ हुआ, खबरें सामने आई। शुरू में सिर्फ मुसलमानों की गिरफ्तारियां, धरपकड़ हुई देश की राजधानी में। फिर जब दबाव बना, सोमवार को थोड़ा सा असर हुआ, तब Vishva Hindu Parishad के एक व्यक्ति को, जो अधिकारी है, उसकी गिरफ्तारी की खबरें तमाम चैनलों पे चल रही थीं।
उसी समय यह ट्वीट सामने आता है, यह धमकी सामने आती है, जिसमें Vishva Hindu Parishad साफ-साफ कह रही है, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है इस समय, कि हम दिल्ली पुलिस के खिलाफ युद्ध, लड़ाई छेड़ देंगे अगर हमारे किसी भी कार्यकर्ता के खिलाफ कोई कार्रवाई होती है। अब यह देखिए भारतीय लोकतंत्र कितना जबरदस्त काम करता है। यह ट्वीट आया और उसके बाद दिल्ली पुलिस ने यू टर्न लिया और कहा कि इस व्यक्ति को सिर्फ पूछताछ के लिए बुलाया गया था। यह घटना अपने आप में पूरी की पूरी कथा को कहने के लिए काफी है। अब आइए एक दूसरी फोटो देखते हैं। यह फोटो उस शख्स की है जिसे कायदे से इस समय सलाखों के पीछे होना चाहिए था। ध्यान से देखिए यह फोटो। यह फोटो भारतीय लोकतंत्र के गहराते हुए संकट को बेनकाब करने वाली है। बजरंग मुनि नामक यह शख्स खुलकर दुष्प्रचार करता है, गाली गलौज करता है, सबके सामने वीडियो में मुस्लिम महिलाओं से बलात्कार की धमकी देता है, अपना प्राइवेट पार्ट दिखाता है, सब कुछ करता है, सब कुछ ऑन कैमरा है। और इस शख्स को सम्मानित कर रहा है भाजपा का सांसद राजेश वर्मा। यह बताता है, जिसके बारे में हम लंबे समय से बात कर रहे हैं, कि जो नेक्सस है, जो पॉलिटिकल पैट्रोनेज है, वह कहां से कहां तक पहुंचा हुआ है। अब स्क्रीन पर देखिए, यह जो तस्वीर आपको दिखाई दे रही है, यह है वसीम शेख की। मध्य प्रदेश के खरगोन इलाके में इनकी एक छोटी सी गुमटी थी। छोटी सी जो दुकान चलाते थे उसे बुलडोजर से गिरा दिया गया। प्रशासन ने इन पर आरोप लगाया कि इन्होंने जब रामनवमी का जुलूस निकल रहा था उस पर पत्थर चलाए। अब आप खुद ही देखिए, जज करिए कि यह शख्स जिसके दोनों हाथ 2005 में एक दुर्घटना में काटने पड़े थे, वह शख्स किन हाथों से पत्थर चला रहा था। इस शख्स की सुनने वाला कौन है? इसी तरह से यह खबर जो मध्य प्रदेश के जबलपुर से आई है, जहां 38 साल के इस व्यक्ति को सिर्फ इसलिए गिरफ्तार किया गया क्योंकि उसने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और Amit Shah की नकल उतारी थी, मिमिक्री की थी। यह देश जहां मिमिक्री करने पर लोगों को गिरफ्तार किया जा सकता है, पाकिस्तान के गाने गाने पर नौजवानों को गिरफ्तार किया जा सकता है, किया जा रहा है, वहां पर खुलेआम हिंसा फैलाने वालों को, खुलेआम मुसलमानों का कत्लेआम का ऐलान करने वालों को पकड़ने वाला, गिरफ्तार करने वाला कोई नहीं दिखाई दे रहा। आइए तफसील से जानें कि देश की राजधानी दिल्ली में जहांगीरपुरी में क्या हुआ था और क्यों किया गया था। क्या हुआ यह देश दुनिया सबने देखा, लेकिन क्यों किया गया, इसके पीछे का जो नैरेटिव बिल्डअप किया जा रहा है उसकी क्या वजह है? आखिर क्यों यह बताया जा रहा है कि इस इलाके में बांग्लादेशी मुसलमानों का कब्जा है? क्या जिस तरह से देश की राजधानी को जलाने की सुनियोजित साजिश दो साल पहले हुई थी, जिस तरह से मुसलमानों के ऊपर हमला हुआ था जिस समय शाहीन बाग आंदोलन चल रहा था, क्या उसी को रिपीट करने की कोशिश छोटे या बड़े पैमाने पर जहांगीरपुरी में की जा रही है? इस बारे में हमने बातचीत की NewsClick के रिपोर्टर मुकुंद से। आइए देखते हैं कि उनकी ग्राउंड रिपोर्ट क्या कह रही है। आ, मुकुंद, ये बताइए कि जो आपने देखा जहांगीरपुरी में और जिस तरह से अभी खबरें आ रही हैं, अभी बताया जा रहा है, कई अखबारों की हेडिंग आ, हमने देखी कि वहाँ पर बड़े पैमाने पर बांग्लादेशी मुसलमान रहते हैं, तो ये जो सारा हंगामा है उसमें दो चीज़ें आप बताइए, आपको क्या लगता है कि जहांगीरपुरी के इलाके को क्यों चुना गया और यह जो बांग्लादेशी मुसलमान आ, का कार्ड खेला जा रहा है उसकी वजह क्या लगती है?
जैसा आप देख रही हैं, जो पूरा ये जो नैरेटिव सेट करने की कोशिश हो रही है, सिर्फ बांग्लादेशी नहीं, उनका रोहिंग्या स्थापित करने के तौर जो बाहर से आए हैं, दूसरे देश से घुसपैठी हैं, उस तरह की। जबकि हकीकत ये है, वो बस्ती जो है आज से पैंतीस चालीस साल पहले बसी है। ये सारी झुग्गी बस्तियाँ थी जमुना किनारे, कहीं अलग अलग दिल्लियों पे, जिनको कांग्रेस सरकार ने उठा के जब डीडीए के तौर पे बसाया गया था, सबको पच्चीस पच्चीस गज की ज़मीन का टुकड़ा मिला, उसी पर उनका परिवार, कई परिवार तीन चार जनरेशन से वहाँ रह रही हैं। उनकी बोली भाषा बंग, बंगाली है, क्योंकि वो वेस्ट बंगाल से बहुत सारी फैमिली जो है मिदनापुर के, खासकर जो उस इलाके से मुस्लिम जो हैं मिदनापुर के इलाके से आते हैं। तो अब जो मीडिया वहाँ गया वो बंगाली भाषा बोल रहे थे, जो हिंदी मीडिया तो उनको ऐसा लगा बंगाली बोले तो बांग्लादेशी ही होगा, इस तरह, जबकि ऐसा नहीं है वहाँ। अब क्लस्टर भी है सामने की तरफ, उस क्लस्टर में बहुत सारे जो काम वहाँ जो कूड़ा बिनने के बहुत सारे काम करने वाले लोग हैं वो सब मुस्लिम, और जो हिंदू भी वहाँ पे है उसमें भी बहुत सारे बंगाली हैं जो बंगला कलकत्ता के आते हैं।
मतलब आपका कहना है कि वो बंगाल से, बंगाल के मेदिनीपुर वाले इलाके से आए हैं, बांग्लादेश से उनका रिश्ता नहीं, और 30-35 साल से अधिकांश लोग यहाँ रह रहे हैं।
हाँ, वो ये नहीं रह रहे। हाँ, तो जैसे आप एक मेन स्ट्रीम टीवी का ही रिपोर्ट में देख रहा था, वहाँ एंकर बार बार उनके मुंह में माइक डाल के बोलने की कोशिश कर रहा है, आप बांग्लादेश से आए हैं, रोहिंग्या हैं, तो बोला नहीं मैं ती, मेरी तीसरी जनरेशन है, तो बोलता है अच्छा तीन जनरेशन पहले आप आए होंगे बांग्लादेश से, तो बोलता नहीं कलकत्ता से आए हैं, फिर बोलता नहीं आप बांग्लादेश से कलकत्ता आए, ज़बरदस्ती एक तरीके से बुलवाने की कोशिश जो हाँ बाहर से आए हैं, जबकि ऐसा नहीं है, वो सबके पास यहाँ के डॉक्यूमेंट्स हैं, हो सकता है कुछ अगर छुट पे कुछ ऐसा हो, लेकिन पूरे तरीके से पूरे इलाके को इस तरह से पेंट करना जो बांग्लादेशी बाहर घुसपैठिए हैं, ये एक बहुत बहुत आसान और बहुत छिछला काम कर रही है मीडिया के लोग, और सब जो वहाँ दिख भी रहा है। और इस इलाके के जहाँ तक आप भौगोलिक स्थिति देखेंगे तो यहाँ जो पूरा बसावट है तो बहुत कंजस्टेड है, क्योंकि वो 40 साल पहले किसी को 25 गज का प्लाट मिला था, गवर्नमेंट ने दिया था, तो उसकी एक फैमिली थी, अब उसकी तीसरी जनरेशन है कि तीन परिवार हो गए, तो उसमें एक एक घर में 10-10 12-12 लोग रह रहे हैं, तीन तीन चार चार फ्लोर का मकान है, तो बहुत कंजस्टेड है। और सारी आबादी जो है वहाँ पूरी तरह से वर्किंग क्लास है, हिंदू मुस्लिम जो भी है सब वो डेली कमाने और डेली खाने पे लोग हैं वहाँ। ऐसा कोई भी नहीं है जो बहुत बड़ा व्यापारी हो, कोई छोटा धंधा करता है, कोई कोई रैक पिकर है, कोई नौकरी कर रहा है, कोई कुछ, बहुत छोटे उस तरीके का लोग
लेकिन आपको क्या लगता है, तीन तीन Shobha Yatra एक दिन में इस इलाके में निकली, इसकी वजह क्या? और जो शाम की Shobha Yatra निकली और हमने देखा सारे वीडियोस इस समय भी स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं कि किस तरह से सबके पास तलवारें हैं, चाकू हैं, बंदूकें हैं, यहाँ तक कि बैट्स लेकर चल रहे हैं और बहुत कम उम्र के बच्चे हैं। क्या ये लोग स्थानीय लोग हैं, इलाके के लोग थे जो लोग निकले?
नहीं, जैसे अब तीन रैलियां जो निकली, इसमें एक चीज़ जानने की, जो तीनों रैलियां कमोबेश अलग अलग जगह से निकली, एक रैली नहीं थी, अलग अलग छोटे मोटे संगठन। और उस इलाके में आप जाएंगे जहांगीरपुरी के आसपास के इलाके में, क्योंकि वहाँ बहुत सारी अवैध बस्तियाँ हैं, झुग्गी झोपड़ी की बस्तियाँ हैं जो दूसरी तरफ बाद में बसी हैं सीडी पार्क के पास। तो वैसी जगह में होता क्या है नॉर्मली, जो मंदिरों का निर्माण ज़्यादा कि जब कल को अगर सरकार बुलडोजर चलाए तो मंदिर रहते हैं जिससे बचाव हो सके, इसलिए उस इलाके में पूरे मंदिर बहुत है। तो अलग अलग जगह से वो यात्राएं निकली, तो दो यात्राएं शांतिपूर्ण निकल गई थी, लोगों ने आपस में कोऑर्डिनेट करके उसको मस्जिद वाले रास्ते से लेके कई दूसरी बीच से कट लेके निकल गए। लेकिन शाम वाली जो यात्रा निकलती है ये साढ़े छः साढ़े छः बजे छः बीस के आसपास पहुंचती है, वही समय होता है जब आपका रमजान रोजा रोज रोजा तोड़ने का समय होता है, उस समय होता है।
जो छः साढ़े छः बजे वाले जी इफ्तारी होती है जी, तोड़ा जाता है हम
उसी समय से पहले जस्ट आपको वहां से निकालना है, क्योंकि उसी समय अजान होनी होती है, जो रोजा खोल सकें लोग, एक सूचना के तौर पे भी होता है वो। तो अजान ना, और इतनी भारी भरकम डीजे बज रहा है वहाँ, जिसके शोर इतना तेज है, उसको वहाँ जो स्थानीय लोग थे उन्होंने उनको रोका, जो आप इस समय उधर ना जाइए, आप इस तरफ से मोड़ के दूसरी तरफ से निकाल लीजिए, डी ई ब्लॉक की साइड से निकाल लीजिए, कुशाल चौक से लेफ्ट की तरफ चले जाइए, राइट की तरफ जहाँ मस्जिद है उस तरफ ना जाइए। लेकिन उसमें क्या था, कुछ लोग जिद पड़ गए, नहीं नहीं जाना ही है, तो फिर भी यात्रा वहां से निकली है। जो हमको पता चला, जो यात्रा की दो तीन गाड़ियां मस्जिद क्रॉस कर चुकी थी, उस बीच में कुछ छुटपुट घटना हुई है जहां एक दूसरे पे दोनों पक्ष के अपने अपने दावे हैं। उनका कहना है इधर से पहले पथराव हुआ, उनका कहना है पहले यहाँ झंडे लगाए गए। इसकी पुष्टि तो जांच में होगी हालांकि, लेकिन इस इंटेंशन पे सवाल है जो उसी समय को चुनना और उस पूरे वहीं ले जाना।
चुनना और वहीं पे ले जाना, अच्छा, एक बात बताइए कि पुलिस को लेकर, दिल्ली पुलिस को लेकर बहुत सवाल हैं। जिस तरह से VHP ने खुलेआम धमकी दी कि अगर दिल्ली पुलिस ने किया तो हम उसके खिलाफ युद्ध छेड़ेंगे, अगर किसी भी एक्टिविस्ट के खिलाफ कोई मामला हुआ, और हमें दिखाई दिया कि उसके बाद जिस VHP के नेता को वो गिरफ्तारी दिखा रहा था, खुद मीडिया दिखा रहा था, तो कहा गया नहीं सिर्फ पूछताछ के लिए, और कोई भी मामला उन लोगों के ऊपर नहीं है जो लोग खुलेआम तलवारें और बंदूकें लेकर यात्रा निकाल रहे थे।
इसमें सबसे मज़ेदार चीज़ ये है, जो आप पुलिस की जो भागीदारी देखते हैं तो इसमें सबसे पहले सवाल घेरे पुलिस ही है।
क्योंकि आप इतनी बड़े हथियारों के साथ दिल्ली शहर में जब दो, दो साल पहले दंगा झेल चुकी है, आप सब कुछ देख चुके हैं, देश भर में पैटर्न आपको दिख रहा है, तो खुले हथियारों के साथ आप कैसे घूमने दे रहे थे? दिल्ली पुलिस अपनी सफाई में कहती है इसकी परमिशन नहीं थी, तब तो और ज़्यादा सवाल है, जो बिना परमिशन के इतनी देर तक घूमती रही, आप कुछ नहीं करें।
और अभी तक कोई मामला आयोजकों के ऊपर नहीं हुआ है।
कोई पूछताछ के लिए कुछ लोगों को बुलाया था, लेकिन ऑफिशियली अभी तक क्या केस हुआ है ये नहीं। हालांकि हिंदू पक्ष से भी चार से पाँच लोगों को गिरफ्तारी दिखाई है पुलिस ने उसमें, लेकिन वो मुख्य आयोजक हैं जो जिसको जिला सेवक के तौर पर पेश किया जा रहा था, जिसको गिरफ्तारी की एनआई ने पुष्टि की या पीटीआई जैसी एजेंसियां। आप ये मान के चलिए जो मुख्य धारे की मीडिया है वो अगर वो खबर चला रही है, सबने चलाया है, तो इसका मतलब कुछ रहा होगा। ये दिखाता जो पुलिस दबाव में आके उसका नाम पीछे लिया गया है, उसको हिरासत में दिखा के फिर उसको छोड़ छोड़ दिया गया है, जो एक तरह से दिखाता है पुलिस यही यही आरोप वहाँ जो स्थानीय जो लोग हैं, जो मुस्लिम पक्ष है, बार बार लगाता है, जो पक्षपातपूर्ण रवैया है, जिस तरह से डिटेंशन हुए वहाँ पे, जो रात में आप जा रहे हैं लोगों के घर में, महिलाएं अगर कोई सामने महिलाओं के साथ मारपीट करी है आपने, जो नाबालिग लड़के हैं उनके साथ ले गए हैं और मिलने तक नहीं दिया गया है थानों के अंदर या बाकी जो सुविधाएं हैं, और पूरी तरीके से इसको एक साइड का दिखाया गया। अब पहले दिन की अगर गिरफ्तारियां देखें सत्रह अट्ठारह, तो सारी की सारी मुस्लिम पक्ष की थी। दूसरे दिन मंडे को, मंडे को जो ती, मतलब तीसरे दिन देख सकते हैं जब पुलिस ने उस दिन वेरीफाई किया है जो हाँ हमने कुछ हिंदू पक्ष से भी उठाया, उसको बैलेंस करने की कोशिश के तौर पर देख सकते हैं, क्योंकि उन उधर से वीडियो जा रही थी, उधर से भी वो कट्टे आपको दिख रहे हैं, तमंचे दिख रहे हैं और उसमें आपके तलवार सारी चीज़, तो पुलिस को कुछ ना कुछ लेना पड़ा एक्शन, मजबूरी में लिया है। लेकिन पुलिस के इंटेंशन पे बहुत बड़ा सवाल लगातार उठता रहा है दिल्ली पुलिस पे। एक जब बता रहे थे अगर इस सच्चाई, इस घटना की अगर सच्चाई सामने आनी है, एक कार्यकर्ता से बात होती बता रहे थे, अगर इस घटना की सच्चाई सामने आनी सबसे पहले दिल्ली पुलिस की ही भूमिका की जांच होनी है और इसके लिए न्याय जुडिशरी जांच की होनी चाहिए।
जी, निश्चित तौर पे, क्योंकि हाँ ये सवाल बहुत तेजी से आ रहा है कि दिल्ली पुलिस और उसके जो सरगना हैं, उसके जो मुखिया हैं, देश के गृह मंत्री Amit Shah, दोनों की भूमिकाओं पर सवाल बहुत सीधा सीधा उठ रहा है। एक तरफ यह नफरत है, एक तरफ यह नफरत को बढ़ाने वाले, दूर दूर तक एक ही पैटर्न पर फैलाने वाले, प्लान्ड वे में पूरी की पूरी हिंसा को आयोजित करने वाले लोग हैं, वह राजनीति है। वहीं दूसरी तरफ यह भी दिखाई दिया कि देर से ही सही, लेकिन विपक्षी दलों ने अपनी चुप्पी तोड़ी। तेरह विपक्षी दलों ने देश भर में फैलाई जा रही सुनियोजित हिंसा के खिलाफ संयुक्त बयान जारी किया। तेरह दल, उनका जिक्र करने से पहले मैं आपके सामने उन दलों का जिक्र करना चाहूंगी जिन्होंने इसमें शिरकत नहीं की। इसमें आम आदमी पार्टी है, जिसके पास दिल्ली की सरकार है और जिसके पास पंजाब की सरकार है। और दिल्ली में जिस तरह से जहांगीरपुरी में हिंसा हुई, उसमें जिस तरह से दिल्ली के मुख्यमंत्री का बयान आया, जिस तरह से उनकी जो भूमिका पूरी की पूरी रही, जिस तरह से वह किनारे खड़े होकर देख रहे हैं जो हिंसा हो रही है, दिल्ली पुलिस का जो पूरा का पूरा एक तरफा रवैया है, वह सब बहुत कुछ बता रहा है कि आम आदमी पार्टी ने यह तेरह दलों का जो पूरा का पूरा संयुक्त बयान जारी हुआ, इसमें शिरकत क्यों नहीं की।
इन तेरह दलों में समाजवादी पार्टी शामिल नहीं है, सपा नहीं शामिल है, जबकि हम जानते हैं कि उत्तर प्रदेश को किस तरह से नफरत की आग में झोंका जा रहा है। इसमें बहुजन समाज पार्टी बसपा नहीं है, इसमें शिवसेना शामिल नहीं है। और शायद भारतीय लोकतंत्र में विपक्ष की भूमिका क्या होनी चाहिए और उसमें यह पार्टियां क्यों चुप हैं, क्यों संयुक्त मोर्चे पे नहीं आ रही हैं, इसके बारे में बहुत लंबी बातचीत होनी बेहद ज़रूरी है। फिलहाल देश में जो नफरत फैलाई जा रही है उसके खिलाफ देश के तीन मुख्यमंत्री कम से कम सामने आए, जिसमें पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी, झारखंड के हेमंत सोरेन, तमिलनाडु के एम के स्टालिन। और जो पार्टियां जिन्होंने लीड ली, कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने खुलकर एक लेख भी लिखा था इंडियन एक्सप्रेस में एक दिन पहले, और उसके बाद यह बयान जारी आया। इसमें जो पार्टियां शामिल हैं उसमें कांग्रेस है, एनसीपी है, राजद है, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, CPM, CPI, CPIML, Muslim League, Forward Bloc, RSP, यह तमाम लोग चिंता जाहिर कर रहे हैं और कह रहे हैं कि देश को जिस तरह से बिल्कुल प्लान्ड वे में झोंका जा रहा है नफरत में, पूरी जो विविध संस्कृति है, जो हमारी विविधता है, खान पान में, परिधान में, ड्रेस में, त्योहारों में, भाषा में, उन सबको मटियामेट करके समाज को ध्रुवीकृत किया जा रहा है और इसमें तुरंत हस्तक्षेप करने की ज़रूरत यह तमाम दल बता रहे हैं। निश्चित तौर पर यह जो इनिशिएटिव है यह राहत पहुंचाने वाला है। ऐसा लगता है कि एक तरफ जहां देश के भविष्य को हथियारों में, नफरत में, एक दूसरे को मारने काटने में ढकेलने की कोशिश में तब्दील करने वाली ताकतें हैं, वहीं इसके खिलाफ बोलने वाली ताकतें भी सामने आ रही हैं। हालांकि अभी इनका ज़मीन पर आना बाकी है। इसी के साथ साथ एक और खबर जो सुकून देती है, वह खबर आई है उड़ीसा से। उड़ीसा में जो वहाँ का उच्च न्यायालय है उसके चीफ जस्टिस एस मुरलीधरन, उन्होंने बहुत सटीक और साफ शब्दों में कहा, इस खबर को पढ़ा जाना बेहद ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि जो देश का कानून है, जो देश का पूरा का पूरी व्यवस्था है, वह गरीबों के खिलाफ है। और यहाँ पर वह जब कहते हैं तो बाकायदा उदाहरण देते हैं और बताते हैं कि किस तरह से इस देश में जो दलित समाज है उसके खिलाफ पूरा का पूरा माहौल, पूरा का पूरा लीगल स्ट्रक्चर कैसे है। उन्होंने बताया कि जो अंडर ट्रायल है, अंडर ट्रायल में 21 फीसदी दलित समाज के लोग हैं और जो कन्विक्टेड पॉपुलेशन है वह भी 21 फीसदी दलित समाज की है। इसी तरह से जो ओबीसी समाज के लोग हैं उनकी संख्या भी कन्विक्ट होने में या अंडर ट्रायल होने में 37 परसेंट और 34 परसेंट है। मुसलमानों की भी तकरीबन यही स्थिति है, वहाँ पर 17 फीसदी और 19 फीसदी यह अनुपात बैठता है। वह खुलकर कहते हैं कि यह जो पूरी की पूरी न्याय प्रणाली है यह गरीबों के खिलाफ है, यह देश के दलितों के खिलाफ है, अल्पसंख्यकों के खिलाफ है और आदिवासियों के खिलाफ है। शायद यह वक्त इस तरह से सच को सामने रखने का है। यह कहना बहुत ज़रूरी है तमाम देश प्रेमियों के लिए कि जो गलत है वह किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं होना चाहिए। यह कहना देश से प्यार करने वाले उन तमाम लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। साफ-साफ कहना कि हम नफरत नहीं चाहते, हम देश के भविष्य में उसके हाथ में तलवार नहीं, किताब देखना चाहते हैं, देश का असल विकास देखना चाहते हैं। शुक्रिया।